नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। Friends, most of the cases बहुत सारी महिलाओं के मन में ये प्रश्न है कि हमारा अब डिलीवरी का टाइम जब नज़दीक आएगा तो कैसे पता चलेगा कि हमारे बच्चेदानी का मुंह खुल रहा है, क्योंकि नेचुरल तरीके से सर्विक्स का मुंह खुलने लगता है तभी आपकी नॉर्मल डिलीवरी होती है और ये मुलायम और लचीला भी हो जाता है। लेकिन इसके कुछ संकेत होते हैं जो शरीर कुछ दिनों पहले से ही देने लग जाता है। तो अगर आप जानना चाहती हैं कि आपका सर्विक्स का मुंह यानी बच्चेदानी का मुंह खुलने लगा है, इसके क्या लक्षण होते हैं, साथ ही साथ आपकी नॉर्मल डिलीवरी होगी या नहीं, तो ये वीडियो आपकी बहुत हेल्प करेगी। इसलिए इस वीडियो को पूरा विदाउट स्किप किए हुए देखिए फ्रेंड्स। सबसे ज़रूरी और महत्वपूर्ण बात ये होती है कि अगर आपकी pregnancy में कोई भी दिक्कत और कॉम्प्लिकेशन सोनोग्राफी रिपोर्ट में नहीं आई है, बच्चे का वजन सही है, एमनियोटिक फ्लूइड अच्छा है, इसके अलावा आपको हीमोग्लोबिन की कमी नहीं है, इसके अलावा भी कुछ चीज़ें देखी जाती हैं जो लास्ट के सोनोग्राफी में पता चल जाती हैं। उस दौरान बच्चे की पोजीशन भी देखी जाती है कि बच्चे का हेड डाउन हुआ है या नहीं, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी के लिए बच्चे का हेड डाउन होना ज़रूरी है, बच्चे को भी अपने आप को रेडी करना ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें अल्ट्रासाउंड में देख ली जाती है लास्ट के और आपको बता दी जाती है, उसी के अकॉर्डिंग आपको ब्रीफ किया जाता है कि आपकी सिजेरियन सेक्शन होगी या नॉर्मल डिलीवरी होगी। जब आपके 9 महीने स्टार्ट होते हैं और उस दौरान बच्चे का हेड डाउन होने लगता है, जनरली 34 वीक्स में बच्चा हेड डाउन कर लेता है, तो इस दौरान जब उसका सर नीचे पेल्विक मसल्स की तरफ आता है तो आपको बहुत ज़्यादा यूरिनेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। आपको हर 15 मिनट 20 मिनट पे यूरिन पास करने की समस्या आएगी, क्योंकि फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छा साइन होता है। बच्चा जब हेड डाउन करता है तो इसका पूरा भार आ जाता है आपके यूरिन, यूरिनरी ब्लैडर के ऊपर, इस वजह से ये एक नॉर्मल बात होती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अब आपको ऊपर की तरफ यानी आपके ब्रेस्ट के नीचे बहुत हल्का फील होने लगेगा, क्योंकि बच्चे का सर नीचे हो गया है, पैर ऊपर हो गया है, तो ये जो स्पेस है, पैसेज जो है, जो पहले बहुत ज़्यादा आपको भारी भारी लगता था, वो अब हल्का फील होने लगेगा। आपको अपच की प्रॉब्लम अब नहीं होगी, आपको गैस नहीं बनेंगे, क्योंकि ये अब आपकी डिलीवरी का टाइम नज़दीक आ जाता है, तो शरीर अपने आप से हार्मोन का बैलेंस भी चेंज करती है, जिसकी वजह से आप गैस की प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, ना ही सीने में जलन की परेशानी होगी, ना ही आपको सांस लेने में प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि जब पैसेज यहाँ का खाली होता है तब आपको सांस लेने में भी असुविधा नहीं होती। इसके अलावा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को जब हेड डाउन बच्चे का सिर हो जाता है तो पेल्विक एरिया में पेन भी होने लगते हैं। ये दर्द जो है होना एक बहुत ही महत्वपूर्ण रीजन के साथ होता है, क्योंकि अगर आपको कॉन्ट्रेक्शन पेन्स जो कि हम फॉल्स कॉन्ट्रैक्शन पेन्स में काउंट करते हैं, कुछ सप्ताह पहले से आना ज़रूरी होता है। ये आपके बच्चे को डायरेक्टली नीचे नहीं आने देता है, थोड़ा थोड़ा करके आपका सर्विक्स ओपन होता है। तो ये पेन बहुत इंपॉर्टेंट है। जिन महिलाओं को पेन नहीं आते हैं उनको इंड्यूस भी करना पड़ता है। तो पेल्विक मसल्स में पेन होना पहले स्टार्ट होता है, फिर जब आपको कॉन्ट्रैक्शन पेन्स आने स्टार्ट होते हैं तो उस दौरान आपको कमर से लेकर के पेट तक पेन आ जाता है और इसकी फ्रीक्वेंसी भी कम होने लगती है। पहले ये कुछ घंटों में आते थे, अब ये कुछ मिनटों में, इस तरीके से जैसे जैसे आप डिलीवरी के करीब जाते हैं ये पेन बढ़ने लगता है। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स, कई सारी महिलाओं की पानी की थैली फट जाती है या फिर वाटर ड्रॉप लीकेज होने लगता है। जब भी आपकी पानी की थैली फटती है और आपको लगे कि आपको बहुत ज़्यादा गीलापन महसूस हो रहा है, इस समय विदाउट वेस्ट एनी टाइम आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि उस दौरान वेट केवल हम 24 आवर्स तक ही कर सकते हैं। अगर 4 से 5 घंटे में आपके लेबर पेन स्टार्ट हो जाते हैं तो अच्छी बात है, बहुत सारी महिलाओं के हो जाते हैं, बट नहीं होते हैं तो इस कंडीशन में इंड्यूस कराने की भी ज़रूरत हो जाती है। उसके बाद आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है। इसके साथ ही साथ बहुत बार म्यूकस प्लग का निकलना, म्यूकस प्लग एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है पूरे 9 महीने के गर्भावस्था में। ये आपके बच्चे को बाहरी संक्रमण से बचा के रखता है। किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपके वजाइना से इंसर्ट करके आपके यूट्रस तक ना पहुंचे, इसकी पूरी जिम्मेदारी म्यूकस प्लग को होती है। म्यूकस प्लग बच्चेदानी के मुंह के बाहरी लेयर पे होता है। जब बच्चा हेड डाउन करता है तो प्रेशर की वजह से ये म्यूकस प्लग निकलना शुरू हो जाता है, जो कि हल्के पिंक कलर का होता है और ये धारीदार होता है फ्रेंड्स। तो कभी भी ऐसी कंडीशन में घबराना नहीं चाहिए। आपको ये लक्षण जब भी महसूस होने लगे तो आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी महिलाएं डर जाती हैं जो कि पहली बार माँ बन रही हैं, डिलीवरी करने वाली हैं, तो उनके मन में ये प्रश्न आते हैं कि अब क्या होगा, बहुत ज़्यादा पीड़ा होगी, हमें आ, क्या करना चाहिए। तो इन सब सवालों के जवाब आपको चैनल पे बहुत सारे वीडियोस के द्वारा मैं दे चुकी हूँ। बी पॉजिटिव, अपने आप में आप हौसला रखिए तो आपको कोई भी दिक्कत और परेशानी नहीं होगी। इसके अलावा कोई भी मन में प्रश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकती हैं, पूजा घर संसार, या फिर आप मुझे फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकती हैं, इंस्टाग्राम आईडी पे भी आप मुझे फॉलो कर सकती हैं। वहाँ पे भी बहुत रोचक जानकारियाँ pregnancy से रिलेटेड डेली आती रहती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, अभी घर में रहिए, सेफ रहिए। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियोस की जानकारी आपको प्रतिदिन सबसे पहले मिलती रहे। इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को मैं यहीं एंड कर रही हूँ। मिलूंगी जल्द नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care guys, be safe, be happy, healthy, stay tune. Thanks for watching.